Hello everyone, welcome to जिन्दगी है ड्रामा आज हम बात करेंगे किंग्दा लैंड के एपिसोड 11 के बारे में आने वाल एपिसोड बहुत ही जादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि इस एपिसोड में हम देखेंगे कैसे दोनों बहन भाई कंपनी के निये आपस में एक दूसरे के साथ लड़ेंगे जैसे कि आप सब जानते ही हो गवान हमारा हेरो जो लोगों के बारे में सोचता है और अपने इंप्लोईस का बहुत ही जादा ख्याल रखता है उसे पैसे तक कोई मतलब नहीं है और दूसरी तरफ उसकी बहन जिसे सिर्फ और सिर्फ कॉमपनी पैसा और रितवी की परवा है और वो ये सब कुछ अपना हक समझती है और वो गवान के साथ ये सब कुछ शेर नहीं करना चाती क्योंकि गवान उसको सोतेला भाई है और इसे कारण वो गवान के लिए प्रॉब्रम क्रियेट करने में कोई कसर नहीं छोड़ती जैसे कि आपने लास एपिसोड में देखा ही होगा होटेल एनवर्सरी की पार्टी के जिम्मेदारी गवान खुद ने लेता है और ये बात उसकी बेहन को बिल्कुल पसंद नहीं आती क्योंकि वो गवान से बहुत जादा जैलस फिल करती थी और उसे ये भी लगता था कि फ्यूचर में ये सारे प्रॉपटी गवान की हो जाएगी क्योंकि वो एक लड़का है और ये बात उसके रिष्टेदारों ने भी उससे कई बर कही थी इसलिए वो गवान से नफ्रत करती थी और उसे बिजनस में आने नहीं देती थी और वो इस पूरे प्रॉपटी पर खुद का हक समझती थी पर जब इससे पार्टी की जिम्मेदारी गवान खुद ने लेता है तो वो इस बात से बहुत ज़ादा चिट जाती है और इसलिए वो पार्टी को खराब करने की पूरे कोशिश करेगी ताकि गवान उसके डैड की नजरों में निकमा सबित हो और उसके डैड बिजनस की पूरे जिम्मेदारी उसे सौप दे पर ये देखना बहुत ज़ादा इंटरस्टिंग होगा कि क्या गवान इन प्राब्लम का सामना कर पाएगा ये नहीं और आने बारे एपिसोड में हम ये भी देखेंगे कि गवान सरंग को अपनी मा के बारे में सारी बाते बता देगा और सरंग उसे ये एडवाइस भी देगी कि उसे उस गेटमें से अपनी मा के बारे में पोछना चाहिए क्योंकि वो इस हटेल में सबसे पूराना इंपलॉई है और उन्हें तुम्हारी मा के बारे में जरूर पता होगा और ये था हमारा एपिसोड 11 का प्रीवियू और एपिसोड 11 और 12 रिलीज होंगे सैटेड़ी और संडे को अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो सबस्क्राइब जरूर करना अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई